अंतरिक्ष की यात्रा करना अब बड़ी बात नहीं रही। कई कंपनियाँ लोगों को अंतरिक्ष की यात्रा करा रही है, जिसमें ब्लू ओरिजिन और वर्जिन गैलेक्सी जैसी कंपनियों का नाम शामिल है। हालाँकि किसी इंसान को अंतरिक्ष में भेजना साधारण रूप से आसान नहीं है। इसके साथ ही खतरनाक काम भी हो सकते हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि अगर अंतरिक्ष में मौत हो जाती है तो क्या होगा? शव के साथ क्या हो सकता है? क्या अंतरिक्ष यात्री के शव को वापस लाया जा सकता है? दरअसल इस सवाल को लेकर अमेरिका अंतरिक्ष एजेंसी nasa का कहना है कि प्रोटोकॉल काफ़ी स्पष्ट है। मानव अंतरिक्ष अन्वेषण की शुरुआत 60 साल पहले हुई थी और इसमें अभी तक 20 लोगों की मौत हो चुकी है। nasa की साल 2025 में चंद्रमा पर एक दल भेजने की योजना कर रहा है। इसके अलावा आने वाले दशक में मंगल ग्रह पर अंतरिक्ष यात्रियों को भेजेगा। दो तीन दशकों में आम लोगों के बीच भी अंतरिक्ष यात्रा को लेकर दिलचस्पी बढ़ी है। बढ़ती अंतरिक्ष यात्रा के साथ ही रास्ते या अंतरिक्ष में किसी अंतरिक्ष यात्री की मौत की आशंका भी बढ़ जाती है। अब साल 1980 से लेकर 2003 के बीच nasa अंतरिक्ष शटल त्रासदी में 14 अंतरिक्ष यात्रियों की जान जा चुकी है। साल 1970 में सोयुज 11 मिशन के दौरान तीन अंतरिक्ष यात्रियों, साल उन्नीस में अपोलो एक लॉन्च पैड की आग में तीन अंतरिक्ष यात्रियों की जान चली गई थी। तो आखिरकार क्या है nasa का प्रोटोकॉल? आपको बता दें कि अंतरिक्ष में मौत को लेकर nasa का प्रोटोकॉल क्या है, ये जानना बेहद ज़रूरी है। अगर किसी की अंतरिक्ष में मौत हो जाती है तो dead bod का क्या होगा? इस सवाल पर अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी का कहना है कि दल के सदस्य की मौत की स्थिति में अंतरिक्ष यात्री की टीम की सुरक्षा सबसे पहले प्राथमिकता है। nasa की साल 2025 में चंद्रमा पर एक दल भेजने की योजना है और इसके अलावा आने वाले दशक में मंगल ग्रह पर अंतरिक्ष यात्रा यात्रियों को भेजेगा। अंतरिक्ष की यात्रा आम हो जाती है। उसी तरह संभावना बढ़ रही है कि अंतरिक्ष में कोई मर जाएगा तो उसके शरीर को क्या होगा। आपको बता दें कि astronaut को स्वस्थ रखने के लिए अंतरिक्ष चिकित्सक नए तरीके की लगातार खोज में लगे हुए हैं। कॉन्वर्जेशन पत्रिका में अंतरिक्ष चिकित्सा और आपातकालीन चिकित्सा के प्रोफेसर इमैनुअल की तरफ से कुछ सवालों के जवाब दिए गए हैं। Emmanuel Baylor college of medical में कार्य करता है। उनका कहना है कि translation research institute for space health की उनकी टीम अंतरिक्ष में जाने वाले शोधकर्ताओं को स्वस्थ रखने की हर संभव कोशिश करती है।
बताया गया है कि अगर कोई निचले पृथ्वी की कक्षा मिशन पर मर जाता है, जैसे कि अंतरिक्ष अंतरिक्ष स्टेशन पर, तो चालक दल कुछ घंटों के भीतर एक कैप्सूल में शरीर को धरती पर ला सकते हैं। इसके अलावा चाँद पर कोई अंतरिक्ष यात्री मर जाता है तो दल कुछ ही दिनों में शव के साथ धरती पर वापस लौटा जा सकता है। अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी nasa के पास इस हालात के लिए पहले से ही प्रोटोकॉल मौजूद है और nasa की पहली प्राथमिकता ये सुनिश्चित करनी होगी कि शेष बचे अंतरिक्ष धरती पर सुरक्षित लौट आए। और अगर मंगल ग्रह की यात्रा के दौरान किसी की मौत हो जाती है तो चीज़ें बिल्कुल अलग होंगी। संभवतः चालक दल लौटकर वापस नहीं आ पाएगा। मिशन के आखिरी में यानी कि कुछ साल बाद चालक दल के साथ शव के आने की संभावना जताई जा रही है और शव को चालक दल एक अलग कक्ष में विशेष बॉडी बैग में सुरक्षित रखेगा। अंतरिक्ष यान में स्थिर तापमान और आर्द्रता रूप से शरीर को संरक्षित करने में सहायता करेगी, लेकिन ये सभी तभी लागू होगा जब किसी की मौत अंतरिक्ष स्टेशन या अंतरिक्ष यान जैसे दबाव वाले वातावरण में हो जाएगी। अगर किसी की मंगल की सतह पर मौत हो जाती है तो उसका दाह संस्कार नहीं किया जा सकता, क्योंकि इसके लिए बिल्कुल ज़्यादा, बहुत ज़्यादा ऊर्जा की ज़रूरत होती है जो दल के जीवित सदस्यों के दूर उद्देश्य के लिए चाहिए। इसलिए अलावा दफनाया भी नहीं जा सकता। शरीर के बैक्टीरिया और दूसरे जीव मंगल ग्रह की सतह को दूषित कर सकते हैं। संभवतः शव को एक विशेष बॉडी बैग में धरती पर वापस आने तक सुरक्षित रखा जाएगा।